ओके गुड इवनिंग तो ये हम लोग की आयरन मेटाबॉलिज्म की सेकंड वीडियो है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये वीडियो, ठीक है? इसमें आपको बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स मालूम पड़ेंगे। और उसमें कई ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जिनको मुझे खुद समझ में पता नहीं कितना टाइम लग गया था, ठीक? वो मुझे बहुत कंफ्यूजिंग लगते थे, बट I try कि आपको समझ में आ जाए आसानी से, ठीक है? सो हम लोगों ने लास्ट वीडियो में क्या बात करी थी कि जो आयरन को हमारी बॉडी कैसे एब्जॉर्ब करती है, ठीक है? तो हमने उसमें पूरा पढ़ा था कि di metal divalent metal ion transporter के थ्रू कैसे आयरन आता है, फिर कैसे फेरोपोर्टिन की फॉर्म में स्टोर होता है, और फिर कैसे सॉरी कैसे फेरिटिन की फॉर्म में स्टोर होता है, और फिर कैसे फेरोपोर्टिन से बाहर जाता है, ट्रांसफेरिन से अटैच होता है, बॉडी में ट्रैवल करता है, ठीक। अब हम ये देखेंगे कि हम, हम लोग की बॉडी कैसे आयरन के मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करती है। मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करने का मतलब क्या है, हमारी बॉडी की ये कोशिश कि आयरन की बॉडी में जितनी ज़रूरत हो उतना ही रहे, अगर बढ़ रहा है तो उसको बॉडी कम करेगी, अगर कम हो रहा है तो बॉडी उसको इंक्रीज करने की कोशिश करेगी बाय एब्जॉर्प्शन, ठीक। तो इसमें कुछ बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स आ रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट प्रोटीन्स आ रहे हैं, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहला प्रोटीन है हेप्सिडिन। देखिए जो प्रोटीन होता है इसको लीवर सेल को इसको लीवर सेल्स प्रोड्यूस करती है। It is a protein produce by liver cells. ये प्रोटीन बैक्टीरिया को किल करने में काम आता है, it involve in killing bacteria. अच्छा, ये करता क्या है, तो इसको आप ऐसे आ सकते हैं, हेप्सिडिन में दो आई आ रहे हैं, एक आई का मतलब है आयरन और एक आई का मतलब है इनहिबिटिंग, मतलब ये आयरन के एब्जॉर्प्शन को इनहिबिट करता है, हम लोग की बॉडी में आयरन को कम करता है। कैसे कम करता है? Di metal divalent metal transporter one था जिससे आयरन एब्जॉर्ब हो रहा था फेरस फॉर्म में, और फेरोपोर्टिन जिसके थ्रू सर्कुलेशन में जा रहा था, इन दोनों ट्रांसपोर्टर की सिंथेसिस को कम करता है, तो इसलिए आयरन इंटेस्टाइन में एब्जॉर्ब ही नहीं हो पाएगा क्योंकि इसी के थ्रू एब्जॉर्ब होता है, ठीक। इसीलिए hence it decreases iron absorption, इसलिए आयरन आयरन एब्जॉर्प्शन को डिक्रीज करता है। अच्छा, हेप्सिडिन की सिंथेसिस बॉडी में कब कम होती है और कब बढ़ती है, ये याद रखने वाली चीज़ है, इसको याद रख लें। हेप्सिडिन बॉडी में तब डिक्रीज होता है जब बॉडी में एनीमिया होता है और हाइपोक्सिया होता है। सिंपल सी बात है, एनीमिया है, हम लोग की बॉडी में आयरन की ऑलरेडी कमी है, तो हम नहीं चाहते कि हेप्सिडिन काम करके आयरन को और कम कर दे, इसीलिए उस वक्त इसकी सिंथेसिस कम हो जाती है, और हाइपोक्सिया में भी ऐसा होता है, ठीक। और इसकी सिंथेसिस इंक्रीज होती है जब बॉडी में आयरन ओवरलोड होता है। सिंपल सी बात है, आयरन ओवरलोड हो रहा है, हम चाहते हैं आयरन बॉडी में कंट्रोल रहे, तो ये प्रोटीन उसको इनहिबिट करता है, उसके एब्जॉर्प्शन को कम करता है, तो आयरन ओवरलोड बॉडी में कम हो जाता है। और इन्फ्लामेशन, इन्फ्लामेशन और आयरन ओवरलोड में हेप्सिडिन बढ़ जाता है और एनीमिया और हाइपोक्सिया में कम हो जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रोटीन है, ठीक। अच्छा, अब बात करते हैं आयरन इंडिसेस के बारे में। देखें, ये बात सिर्फ biobiochemistry की नहीं है, आपको भी रिपोर्ट देखेंगे, चाहे आप पैथोलॉजी पढ़ें या फिर मेडिसिन पढ़ें, तो उसमें ये बहुत काम की चीज़ होती है। या फिर आपको अपनी फैमिली में भी किसी की रिपोर्ट देखनी है, आपको चेक करना है एनीमिया है कि नहीं है उसके, तो यही सब इंडिसेस रिपोर्ट्स में लिखे होते हैं। ये बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करें। सबसे पहला सीरम फेरिटिन, बहुत आसान है, मैंने आपको एक्सप्लेन करा था कि सीरम फेरिटिन क्या होता है, storage form of iron. Iron जिस फॉर्म में बॉडी में स्टोर होता है वो क्या होता है, सीरम फेरिटिन। नॉर्मली कितना होता है, तीन से तीन सौ नैनोग्राम पर एमएल, ठीक। और इसके अलावा सीरम फेरिटिन एक पॉजिटिव एक्यूट फेज रिएक्टेंट भी होता है। अब पॉजिटिव एक्यूट फेज रिएक्टेंट होता है, इसका मतलब आपको मालूम हो गया होगा कि जब बॉडी में कोई इन्फ्लामेशन होता है तो इसका अमाउंट एब्रप्टली बढ़ जाता है, ठीक। तो ये बात है सीरम फेरिटिन की, कोई इसमें बहुत बड़ा तीर नहीं है, बस स्टोरेज फॉर्म ऑफ आयरन होता है, ये इसकी नॉर्मल वैल्यू होती है और एक पॉजिटिव एक्यूट फेज रिएक्टेंट होता है, ठीक। अब बात करते हैं सीरम आयरन की। देखिए यहाँ से थोड़ा सा ध्यान से समझें वरना उलझ के रह जाएंगे। देखो सीरम आयरन क्या होता है, वो आयरन जो ट्रांसफेरिन से बाउंड होकर खून में बह रहा है वो होता है सीरम आयरन। सीरम आयरन का मतलब बिल्कुल ये नहीं है कि आ, कि ये मान लीजिए मेरी ब्लड वेसल है तो इसमें जो आयरन घूम रहा है फ्री फोकट में, ऐसे ही फ्री फॉर्म में, वो सीरम आयरन होता है। नहीं, सीरम आयरन ये नहीं है। सीरम आयरन वो आयरन जो कि ट्रांसफेरिन से बाउंड होकर घूम रहा है, ये होता है serum iron. Normally blood stream में आयरन को हम डिटेक्ट नहीं कर सकते, इसलिए हम आयरन को डिटेक्ट कैसे करते हैं, जो ट्रांसफेरिन से बाउंड होता है। इसलिए serum iron is what, amount of iron in circulation bound with transferrin. And transferrin क्या होता है हम लोग जानते हैं, it is a transport form of iron होता है। तो सीरम आयरन की वैल्यू होती है 50 टू 150 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर, ठीक, लोड नहीं लेना है। अब एक वर्ड है टोटल आयरन बाइंडिंग कैपेसिटी, ये क्या होता है इसको समझते हैं। देखें हमारे पास ट्रांसफेरिन को मेजर करने का कोई साधन नहीं है, हम ट्रांसफेरिन को मेजर नहीं कर सकते कि हमारे ब्लड में कितना ट्रांसफेरिन मेजर कर, कितना ट्रांसफेरिन चल रहा है। तो उसी को मेजर करने के लिए हमने एक नया टर्म बनाया, उसको बोलते हैं टोटल आयरन बाइंडिंग कैपेसिटी। इसका मतलब वो अमाउंट ऑफ आयरन जो कि ट्रांसफेरिन से बाइंड कर सकता है, जो ट्रांसफेरिन होल्ड कर सकता है, उसको हम लोग बोलते हैं total iron binding capacity. So amount of iron that transferrin can hold. देखो समझो, मान लो ये ट्रांसफेरिन पड़े हुए हैं, ठीक। सो पहली बात तो TIBC is nothing but the number of transferrin, ठीक है, बहुत सिंपल सी चीज़ है। टीआईबीसी क्या होता है, मतलब total iron binding capacity is nothing but the number of transferrin, number of total transferrin, ठीक। अब जिन ट्रांसफेरिन से आयरन अटैच्ड है वो हमारा क्या हो गया, सीरम आयरन। लेकिन क्या इतने ही ट्रांसफेरिन थे? नहीं, कई वो भी तो ट्रांसफेरिन है जिनसे आयरन अटैच नहीं है। तो हम इनको कैसे मेजर करेंगे? तो इन्हीं को मेजर करने का तरीका होता है TIBC, total iron binding capacity. इसका मतलब कि वो कि कितना आयरन ट्रांसफेरिन होल्ड कर सकता है वो होता है टीआईबीसी। कितना होता है ये 300 से, ये ये होता है 300 अप्रॉक्स माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर, लगभग 300 mg पर डीएल होता है, सॉरी माइक्रोग्राम पर डीएल होता है, ठीक। बस लास्ट चीज़ है, एक चीज़ होती है ट्रांसफेरिन सेचुरेशन, ठीक। ट्रांसफेरिन सेचुरेशन देखो सिंपल सी बात है, टोटल कितने ट्रांसफेरिन बॉडी में पड़े हुए हैं अपॉन कितने ट्रांसफेरिन पे आयरन बैठा हुआ है, इसका मतलब वो सेचुरेटेड है, इसे हम लोग क्या बोलेंगे, ट्रांसफेरिन सेचुरेशन। तो बॉडी में कितने ट्रांसफेरिन पड़े हुए हैं टोटल आयरन बाइंडिंग कैपेसिटी के बराबर, मतलब टीआईबीसी कितना था, 300 था अप्रॉक्स। और हम लोग का सीरम आयरन नॉर्मली कितना होता है, 100। मैंने अभी बताया था आपको पीछे कि सीरम आयरन लगभग कितना होता है, 100 अप्रॉक्स सीरम आयरन एवरेज में लेगा 100, ठीक है। तो इसका मतलब बॉडी में इतने ट्रांसफेरिन पड़े हुए हैं और इतने पे आयरन अटैच्ड है, इसे इसे हम लोग क्या बोलेंगे, ट्रांसफेरिन सेचुरेशन। सिंपल सी बात है यार कि अगर कहीं पे 100 चेयर्स पड़ी हुई हैं और मैं ये मालूम करना है कि कितनी चेयर्स ऑक्यूपाइड है, मतलब कितनी कि चेयर्स का सेचुरेशन कितना हो गया तो हम बोलेंगे कि यार जितनी चेयर्स फुलफिल्ड है अपॉन टोटल कितनी चेयर्स पड़ी हुई है, वही चेयर्स का सेचुरेशन है। तो वैसे ही टोटल कितना ट्रांसफरिन है और उसमें से कितने पे आयरन बैठा है, ये हो गया ट्रांसफरिन सेचुरेशन। ये होता है hundred by three hundred approx thirty three percent. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब देखो बहुत सिंपल लैंग्वेज में ये लिखा हुआ है, if there are three hundred binding sites on transferrin molecules, अगर मान लो बॉडी में जितने जितने ट्रांसफरिन मॉलिक्यूल्स हैं, अगर उनमें तीन सौ बाइंडिंग साइट है, ठीक है, तो उनमें से सौ पे आयरन बैठा हुआ है, बाकी की दो सौ खाली है, बाकी की सिक्सटी सिक्स परसेंट खाली है, तैंतीस परसेंट भरी हुई है, वही क्या होता है ट्रांसफरिन सेचुरेशन। देखो यार सिंपल तुमको मैं बात बताता हूँ, पैथोलॉजी में जाओगे वहाँ पे यही चीज़ तुमको बहुत सिंप्लीफाइड वे के सिंप्लीफाइड वे में पढ़ाने के चक्कर में बहुत गलत पढ़ाते हैं। वासुदेवन में भी ये चीज़ बहुत गलत लिखी हुई है, ठीक है, इसलिए मैंने मेडिसिन से सब कुछ लिया है और यही सही कंसेप्ट है। इसके अलावा इसको पढ़ाने के और भी कई आसान तरीके होते हैं कि मैं बोल दूं कि ट्रांसफरिन पे छः बाइंडिंग साइट होती है, उस पर दो पे आयरन बैठता है, तो दो बटे छः equal to into hundred equal to thirty three percent, but ये सब गलत है, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक। तो यही जो कंसेप्ट आपको मैंने बताया वो ध्यान रखना, इसको बार बार पढ़ लो। सीरम फेरिटिन क्या होता है? स्टोरेज फॉर्म ऑफ आयरन, ठीक, कितना होता है? लगभग तीस तीस से तीन सौ नैनोग्राम पर एमएल। सीरम आयरन क्या होता है? वो आयरन जो कि ट्रांसफरिन पे बैठा हुआ है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? सीरम आयरन, ठीक। टोटल आयरन बाइंडिंग कैपेसिटी क्या होती है? तो तुम सिंपली बोलना कि it is the number of transferrin present in blood, सबसे सिंपल डेफिनेशन तो ये है। या फिर बोल सकते हो कि amount of iron that transferrin can hold, ठीक। और <clears throat> टोटल आयरन बाइंडिंग कैपेसिटी कितनी होती है, सॉरी ट्रांसफरिन सेचुरेशन कितना होता है? तो इसका फॉर्मूला होता है सीरम आयरन अपॉन टीआईबीसी, मतलब कितनी चेयर्स हैं अपॉन कितनी चेयर्स भरी हुई हैं, यही होता है सेचुरेशन, ये आता है थर्टी थ्री परसेंट, ठीक। अच्छा, अगर इतने कंसेप्ट समझ में आए हैं तो अब आप देखेंगे, जैसे वासुदेवन आप पढ़ोगे तो उसमें कई जगह पे लिखा हुआ है कि इसमें ये कम होता है, उसमें ये कम होता है। हमको वो सब हम जगह जगह नहीं पढ़ेंगे, पीसेस में पढ़ें। इससे अच्छा है मैंने आपको सारे इंडिसेस बता दिए हैं, सीरम फेरिटिन क्या होता है, टीआईबीसी क्या होता है, ट्रांसफरिन सेचुरेशन क्या होता है, सीरम आयरन क्या होता है। अब आप लोग अपनी बुद्धि से बता सकते हैं कि कौन सी डिजीज में क्या कम होगा और क्या बढ़ेगा। फॉर एग्जाम्पल मान लो मैं बात करूं आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया की, हमें मालूम है कि आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया में क्या होता है, बॉडी में आयरन की कमी होती है, इसका मतलब सीरम आयरन सिंपल सी बात क्या होगा, डिक्रीज होगा, ठीक है। अच्छा, सीरम फेरिटिन की बात करें, जब बॉडी में आयरन की कमी है तो जो बॉडी के स्टोर्स हैं, सीरम फेरिटिन वाले जो स्टोर्स हैं वो क्या होंगे, यूटिलाइज होंगे वो स्टोर्स। जब वो सारे स्टोर्स यूटिलाइज होंगे तो वो स्टोर्स क्या होंगे आगे, कम हो जाएंगे, ठीक। सीरम टीआईबीसी, टीआईबीसी का मतलब क्या है, मैं बात कर रहा हूं सीरम ट्रांसफेरिन की। अब सिंपल सी बात है कि जब बॉडी में आयरन की कमी है तो बॉडी नहीं चाहती कि उसका आयरन वेस्ट हो, इसलिए वो ट्रांसफेरिन के सिक्रीशन को इंक्रीज कर देती है ताकि आयरन को जल्दी से कैप्चर कर ले ट्रांसफेरिन, आयरन वेस्ट ना हो, समझ रहे हो। इसलिए बॉडी आयरन वेस्ट ना हो, ट्रांसफेरिन जो चेयर्स है उनका नंबर इंक्रीज कर देती है कि आयरन वेस्ट ना हो, तो सीरम टीआईबीसी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, मतलब नंबर ऑफ ट्रांसफेरिन बढ़ जाएंगे, नंबर ऑफ ट्रांसफेरिन क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। और ट्रांसफेरिन सेचुरेशन क्या होगा, आराम से समझो, ट्रांसफेरिन सेचुरेशन क्या होता है, सीरम आयरन ये क्या हो रहा है, कम हो रहा है, टीआईबीसी ये क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। सिंपल सी बात है, अगर ये कम हो रहा है, ये बढ़ रहा है, तो ये ओवरऑल चीज क्या होगी, ट्रांसफेरिन सेचुरेशन कम हो जाएगा।
समझ गया? प्योर लॉजिक। अब आपको याद करने की जरूरत नहीं कि आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया में ये फेरिटिन क्या होता है, टीआईबीसी क्या होता है, आयरन क्या होता है। आपको वो चार टर्म्स पता है, सिंपल आपने लॉजिक लगा लिया कि क्या क्या होगा, ठीक। अब आ जाओ सिडरोब्लास्टिक एनीमिया में। इस ये ऐसा टाइप का एनीमिया होता है, इसकी डिटेल्स आप लोग पैथोलॉजी में पढ़ोगे कि इसमें आयरन ओवरलोड हो जाता है बॉडी में, ठीक। अब आ जाओ लॉजिक से चलते हैं, बताओ सीरम आयरन क्या होगा? सिंपल सी बात है, बढ़ जाएगा। सीरम फेरिटिन क्या होगा? जब खूब खाना आ रहा है तो जो गोदाम होंगे हमारा, वो क्या होंगे? गोदाम सारे भरे हुए होंगे, तो सीरम फेरिटिन भी बढ़ा हुआ होगा। अब बताओ टीआईबीसी क्या होगा? क्या बॉडी चाहती है कि जो आयरन है वो ब्लड स्ट्रीम में फालतू में ट्रैवल करे? नहीं, तो वो चेयर्स का नंबर, ट्रांसफेरिन का नंबर क्या करने लगती है? कम करने लगती है। So serum transferrin will be decreased. Now let's see what happens with transferrin saturation. If serum iron is increasing and TIBC मतलब serum transferrin is decreasing, then transferrin saturation will increase. Simple सी बात है। सीरम आयरन बढ़ रहा है, ये कम हो रहा है, तो सीरम, तो जो ट्रांसफेरिन सैचुरेशन है वो क्या होगा? इंक्रीज होगा, ठीक। ये चीज़ें अलग अलग लाइंस में अलग अलग जगह पे लिखी हुई हैं, लेकिन ये चीज़ें लॉजिक से समझी जा सकती हैं। खत्म। अब मैंने आपको बताया था कि बॉडी आयरन को कैसे रेगुलेट करती है, तो एक तो हेप्सिडिन के थ्रू और एक इन सब प्रोटीन्स के थ्रू। सीरम फेरिटिन को इंक्रीज कर देगी जब बॉडी में आयरन का ओवरलोड होगा, और ट्रांसफेरिन को डिक्रीज कर देगी जब ओवरलोड होगा। तो ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। एक तो ये तरीका हो गया हेप्सिडिन के थ्रू, एक ये तरीका हो गया इनको मेंटेन करने के थ्रू, और लास्ट तरीका क्या है? बॉडी आयरन को कंजर्व करती है। देखो होता क्या कि जब आरबीसी का लाइसिस होता है, जब आरबीसी का ब्रेकडाउन होता है, हर 120 दिन बाद आरबीसी को अपना, मतलब 120 दिन लाइफ स्पैन होता है आरबीसी का, तो 120 दिन, 120 दिन बाद आरबीसी को मरना रहता है। जब आरबीसी का लाइसिस होता है ना, तो देखो उससे रिलीज होता है हीमोग्लोबिन, और ये बहुत छोटा मॉलिक्यूल होता है, तो बहुत हाई चांसेस हैं कि ये यूरिन से लॉस हो जाएगा बॉडी में। हीमोग्लोबिन लॉस होने का दुख इतना बड़ा दुख नहीं है जितना इसके साथ अटैच्ड आयरन के लॉस होने का दुख है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि बॉडी का 75% आयरन ब्लड में होता है और इस 75% का 70% कहाँ होता है? हीमोग्लोबिन में होता है। इसलिए बॉडी क्या करती है, कुछ प्रिवेंटिव मेजर्स हैं बॉडी के आयरन को वेस्ट ना होने देना। आरबीसी का लाइसिस ये तो होना ही है, ये होगा, तो हीमोग्लोबिन रिलीज होता है, समझे? हीमोग्लोबिन रिलीज हुआ तो हीमोग्लोबिन में आयरन है, तो बॉडी नहीं चाहती कि आयरन वेस्ट हो जाए, तो तुरंत एक प्रोटीन होता है, इसे बोलते हैं हेप्टोग्लोबिन। हेप्टोग्लोबिन ये इससे आके कॉम्प्लेक्स बना लेता है हीमोग्लोबिन से, और जब इसे कॉम्प्लेक्स बनाता है फिर ये कॉम्प्लेक्स को कफर सेल क्या कर लेती हैं, टेक, मतलब इसको एब्जॉर्ब कर लेती हैं, इस, इस, इस कॉम्प्लेक्स को अपने अंदर ले लेती हैं, ठीक है। और उसके बाद आयरन को रीयूटिलाइज कर लिया जाता है, जो हीमोग्लोबिन में एब्जॉर्ब, मतलब जो हीमोग्लोबिन में आयरन प्रेजेंट है उसको रीयूटिलाइज कर लेती है बॉडी, उसको एक्सट्रैक्ट कर लेती है और फिर से बॉडी में रीयूटिलाइज कर लिया जाता है। ये एक्चुअली में बहुत मल्टी स्टेप प्रोसेस है। फिलहाल आपको बस इतना ध्यान रखना है, ये आपके लेवल की बात नहीं, बस इतना ध्यान रखना है कि यहाँ इसको आयरन को रीयूटिलाइज कर लिया जाता है, ठीक। अच्छा, हेप्टोग्लोबिन भी एक एक्यूट फेज प्रोटीन होता है, तो हमने अब तक एक्यूट फेज प्रोटीन दो पढ़े, एक तो हेप्टोग्लोबिन था और एक क्या था, हेप्सिडिन था, ठीक।
अब लेकिन ऐसा तो है नहीं कि जितनी आरबीसी लाइसिस होंगी, जितने भी हीमोग्लोबिन टूटेंगे, सबका सब हेप्टोग्लोबिन पकड़ लेगा, नहीं, कुछ बेचारा पकड़ पाएगा, कुछ का ब्रेकडाउन हो जाएगा। तो जो अब हीमोग्लोबिन है वो ब्रेक होता है ग्लोबिन में और हीम में। ग्लोबिन में आयरन होता नहीं, इसलिए हमें इससे मतलब नहीं, आयरन होता है हीम में। तो अब बॉडी सेकंड स्टेप क्या करती है, इसको रोकने की कोशिश करती है। तो हीम के साथ कॉम्प्लेक्स बनाता है हीमोपेक्सिन। ये क्या होता है, ये भी एक प्रोटीन होता है, ये हीम के साथ कॉम्प्लेक्स बनाता है और फिर ये कॉम्प्लेक्स हिपैटोसाइट टेक करती हैं और आयरन को यूटिलाइज कर लेती हैं। लेकिन ऐसा तो है नहीं कि सारे के सारे हीम को हीमोपेक्सिन पकड़ लेगा, नहीं, सिंपल सी बात है, फर्दर ब्रेकडाउन हो जाएगा। तो हीम के ब्रेकडाउन से बनती है पॉरफायरिन रिंग और आयरन। अब ये जो आयरन है इसको क्या होता है, इसको सीधा ट्रांसफेरिन ही पकड़ लेता है, ट्रांसफेरिन को ट्रांसफेरिन को पकड़ लेता है, इसको अपने ऊपर बिठाता है और फिर इसको स्टोर करवा देता है जाके, जो भी इसकी स्टोरेज फॉर्म होती है आयरन की उसमें, और फिर समय आने पर फिर इस आयरन का रीयूटिलाइज कर लिया जाता है। तो देखो बॉडी तीन तीन प्रोटीन्स का इस्तेमाल कर रही है कि भैया आयरन जो है वो वेस्ट ना हो, इस इस तरह से बॉडी आयरन को कंजर्व करती है और बॉडी में स्टोर करके रखती है, ठीक है। ये जो प्योर कॉन्सेप्ट था आयरन का वो खत्म हो गया मेन। अब इसके बाद बस इससे रिलेटेड डिजीजेज हैं, वो भी डिजीज आपको लॉजिक से पता है, जैसे कि आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया है, साइडरोब्लास्टिक एनीमिया है, तो आप समझ जाएंगे कि उसमें क्या क्या बढ़ेगा और क्या क्या कम होगा। बस उनके क्लिनिकल फीचर्स मैं आपको अभी बता दूंगा नेक्स्ट वीडियो में, और आयरन के सोर्सेज क्या हैं ये पढ़ लेंगे तो आयरन खत्म है। खैर ये जो मैं आपको बताया था ये वाली टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है भी, बहुत लॉजिकल चीज़ है, पैथो पैथो में भी काम आएगा, मेडिसिन में भी काम आएगा, और इन सब के लिए वासुदेवन मत पढ़ना, सब अंट शंट दिया है उसमें, ठीक है। Thank you.